Good morning class. So देखिए, लास्ट क्लास जो आपको होमवर्क मिला था ये उसका सॉल्यूशन है, राइट। चलिए, आज का टॉपिक है हमारा variation of conductivity and molar conductivity. अब कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी कैसे चेंज होता है? हाँ, डाइल्यूशन से। जैसे जैसे हम डाइल्यूट करते जाएंगे सॉल्यूशन को, उससे कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी पे क्या फ़र्क पड़ेगा आपको सीखना है। तो पहले तो हम किसकी बात कर लें, कंडक्टिविटी की। तो कंडक्टिविटी होता क्या है? हाँ, याद है ना, very good. One centimetre cube solution की जो कंडक्टेंस होती है वही उसकी कंडक्टिविटी कहलाती है। यानी कि हम कह सकते हैं conductivity is equal to G L by A. हमें पता है ये तो सेल कांस्टेंट है, इसे हम चेंज कर नहीं सकते। यानी कि conductivity kappa K is directly proportional to G. हाँ, कंडक्टेंस जितना ज़्यादा कंडक्टिविटी उतनी ज़्यादा। अब देखिए, मान लीजिए मेरे पास ये कंटेनर है और इसमें सॉल्यूशन भरा हुआ है, इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन इसमें भरा हुआ है, राइट। जब हम इसको डाइल्यूट करेंगे, यानी कि इसमें हम पानी ला के और मिलाते हैं, ठीक है। जब हम इसको डाइल्यूट करेंगे, अभी मान लीजिए इसके अंदर कंसंट्रेशन जो है, आप ये पूरा भरा हुआ मान लीजिए, पूरा कैसे भरा मान सकते हैं, यहाँ तक पहले भरा था, राइट। इसमें हम ऐसे आर्बिट्री वैल्यूज लेके चलते हैं, हंड्रेड प्लस आयंस थे और हंड्रेड माइनस आयंस थे, राइट। यानी कि इस पूरे इतने कंटेनर में, इतने बड़े में, इतने जब लिक्विड थी तब की बात हो रही है, इतने में हंड्रेड पॉजिटिव आयंस थे और हंड्रेड नेगेटिव आयंस थे। जब आपने पानी मिलाया तो ये पूरा कंटेनर भर गया। अब बताइए, इसमें नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस और नंबर ऑफ नेगेटिव आयंस ज़्यादा हो गए या अभी भी उतने ही हैं? अभी भी उतने ही हो गए, क्योंकि आप सिर्फ लिक्विड मिला रहे हैं, आप इसको डाइल्यूट कर रहे हैं, आप इसमें इलेक्ट्रोलाइट नहीं मिलाए, यानी कि अभी भी इसमें हंड्रेड प्लस और हंड्रेड माइनस ही हैं। आप हमें ये बताइए, आपने डाइल्यूशन किया, डाइल्यूशन का मतलब आपने पानी को एक्स्ट्रा बढ़ा दिया, यहाँ ठीक है। जब आप इसको डाइल्यूट कर रहे हैं तो इसकी वॉल्यूम क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब हमें बताइएगा, number of ions per unit volume, पहले इतने में सौ प्लस और सौ माइनस थे, अब इतने बड़े कंटेनर में सौ प्लस और सौ माइनस हैं, तो number of concentration per unit volume किसी फिक्स्ड में, अगर हम इतने बड़े पीस में बात करें, कलर चेंज कर लेते हैं, ये अगर स्टार्टिंग में बात करें तो मान लीजिए यहाँ पर अगर दो आयंस थे तो अभी सौ आयंस प्लस के और सौ आयंस माइनस के तो पूरे डिब्बे में फैल गए हैं। तो क्या अभी भी इसमें दो आयंस होंगे, दो से ज़्यादा हो सकते हैं या दो से कम? दो से कम होंगे। आप ऐसे समझिए, एक छोटा सा रूम था, इस छोटे से रूम में दस बच्चे बैठे थे। फिर क्या हुआ, हम सारे बच्चों को लेके चले गए प्ले ग्राउंड में, वहाँ पे भी दस बच्चे हैं। तो यहाँ पे जो छोटे से रूम में दस बच्चे बैठे थे वो पास पास रहे होंगे या फिर प्ले ग्राउंड में जाने के बाद वो पास पास होंगे? हाँ, यहाँ क्योंकि स्पेस कम है तो number of students will be close to each other, ज़्यादा अपने एक दूसरे के पास पास बैठे होंगे, यानी किसी फिक्स्ड यूनिट वॉल्यूम में यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होंगे और प्ले ग्राउंड के केस में कम होगा। जब इसको डाइल्यूट नहीं किया गया था तो number of concentration per unit volume जो रही होगी, डाइल्यूट करने के बाद जो number of concentration per unit volume आएगा उससे क्या रहा होगा, पहले वाला ज़्यादा। यानी कि डाइल्यूट करने से किसी भी फिक्स्ड वॉल्यूम में नंबर ऑफ आयंस बढ़ गए या घट गए? घट गए, यानी कि कंसंट्रेशन क्या हो गई, घट गई कंसंट्रेशन। अब देखिए कंसंट्रेशन का मतलब नंबर ऑफ चार्जेस कम हो गए। अगर नंबर ऑफ चार्जेस कम हो रहे हैं, एक्चुअली कंडक्टिविटी किसके वजह से होती थी, कंडक्टेंस, चार्ज ही उसको कैरी करते थे। अगर नंबर ऑफ चार्ज कम होते जा रहे हैं तो बताइए उस केस में कंडक्टिविटी बढ़ेगी या घटेगी? हाँ, कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। बात समझ में आ गई आपको? यानी कि जैसे जैसे आपका डाइल्यूशन बढ़ेगा कंडक्टिविटी वैसे वैसे घटेगी। अब ये तो रही एक्चुअल बात की होगा क्या। अब हम डिस्कस करेंगे दो अलग अलग केस के लिए। पहला for strong electrolyte. Strong electrolyte कौन होते हैं? जो कि एक्वस सॉल्यूशन में जाने के बाद तुरंत आयनाइज होकर डिजॉल्व हो जाते हैं। तो अब देखिए, जब आप स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट लिए होंगे और उसकी डाइल्यूशन बढ़ाएंगे, जब उसको डाइल्यूट करेंगे तो बताइए क्या होगा, ये जैसे ही आप पानी मिलाएंगे ये तुरंत आयनाइज होकर दूर दूर हो जाएंगे, यानी कि इनकी कंडक्टिविटी तेजी से डिक्रीज होगी। It will decrease rapidly. In case of strong electrolyte conductivity तेजी से डिक्रीज होगी। क्यों? क्योंकि जैसे आप पानी मिलाएंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होने की वजह से तुरंत आयनाइज होंगे और दूर दूर भाग जाएंगे। क्योंकि ये तेजी से दूर दूर भाग जाएंगे, यानी कि number of concentration per unit volume जल्दी से डिक्रीज हो जाएगा, इसीलिए कंडक्टिविटी भी डिक्रीज होगी, वो भी कैसे, रैपिडली।
यानी कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में अगर आप सॉल्यूशन को डाइल्यूट करते हैं तो कंडक्टिविटी रैपिडली डिक्रीज होती है। अब अगर हम यही केस बात करें किसकी, वीक इलेक्ट्रोलाइट की, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट में भी डाइल्यूशन करेंगे, पानी में आएंगे तो वो भी आयनाइज होगा, लेकिन क्या वो इतना फास्ट आयनाइज होते हैं? नहीं, वो स्लो आयनाइज होंगे। अगर वो स्लो आयनाइज होंगे तो वो दूर दूर भी तेज़ी से जाएंगे या स्लो जाएंगे? स्लो जाएंगे, यानी कि number of concentration per unit volume अभी भी घट रहा होगा, लेकिन अभी स्लोली स्लोली घट रहा होगा। यानी कि इस केस में कंडक्टिविटी घटती जरूर है, but it happens gradually. Gradually means very slowly. लेकिन यहाँ पर कंडक्टिविटी जो होगी वो धीरे धीरे घटेगी। बात आपको मेरी समझ में आ रही है हम क्या कह रहे हैं? हाँ, दोनों ही केस में डाइल्यूशन करने पे कंडक्टेंस या कंडक्टिविटी दोनों ही क्या होगी, घटेगी। लेकिन स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में रैपिडली घटेगी और वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में ये ग्रेजुअली घटेगी। आप इसको चाहे तो अपने एग्जाम्पल से जोड़ लीजिए। क्लास के बच्चे खेलना चाहते हैं, राइट। एक पीजी क्लास का बच्चा है और एक क्लास इलेवन के ग्रुप है, दोनों बच्चों को हम फील्ड में लेके जाते हैं। जैसे हम फील्ड में लेके जाएंगे, क्लास इलेवेंथ के बच्चे जल्दी जल्दी पूरे फील्ड में फैल जाएंगे खेलने के लिए, या पीजी के बच्चे, जाहिर सी बात है इलेवेंथ के बच्चे, क्योंकि उनकी स्पीड ज़्यादा है, वो जल्दी जल्दी फैल जाएंगे। कुछ यही हुआ, जब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट आपने लिया था तो जैसे आपने डाइल्यूट किया वो तुरंत number of concentration per unit volume घट गया, क्योंकि वो काफ़ी तेज़ी से दूर दूर चले गए और वहाँ पे कंडक्टिविटी रैपिडली डिक्रीज कर जाता है। जबकि जब आप वीक इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं तो वो भी दूर दूर जाएंगे, यानी कि पीजी का बच्चा भी प्लेग्राउंड में जाने के बाद खेलने के लिए फैलेगा, लेकिन वो स्लो जाएगा। यही होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में भी कंडक्टिविटी घटेगी, लेकिन वो धीरे धीरे घटती है। समझ में आ गया आपको? चलिए यही चीज़ आपको थ्योरी पार्ट में आपको लिखा दें हम। देखिए, both conductance and molar conductivity changes with the change in concentration. जैसे जैसे मोलैरिटी यानी कि डाइल्यूशन बढ़ेगा तो कंसंट्रेशन क्या होगी, घटेगी। जैसे जैसे कंसंट्रेशन चेंज होता है कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी दोनों ही बदल जाती हैं। एक तो हमने देख लिया कि कंडक्टिविटी कंफर्म घटती है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में जल्दी से, और वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में धीरे धीरे। तो देखिए पहला हमारा टॉपिक है variation of conductivity with dilution. देखिए क्या दिया है, ऑन डाइल्यूशन, यानी कि जब हम डाइल्यूट करते हैं, यानी कि एक्वस अमाउंट ऑफ वाटर को बढ़ाते जाते हैं तो वॉल्यूम क्या होगी, बढ़ती जाती है। Then volume increases and concentration decreases, या फिर आप कह सकते हैं number of ions per unit volume decreases due to decrease in concentration. क्योंकि कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है, कंडक्टिविटी आल्सो डिक्रीजेस, कंडक्टिविटी भी क्या होती है, घट जाती है। तो देखिए, since on dilution number of ions per unit volume decreases, क्योंकि डाइल्यूशन के केस में किसी भी फिक्स्ड यूनिट वॉल्यूम में नंबर ऑफ आयंस क्या हो रहे हैं, घट रहे हैं, इसीलिए कंडक्टिविटी भी घट रही होगी। तो देखिए इसको आप इन टर्म्स में याद रखेंगे, आसानी से याद होगा। डाइल्यूशन बढ़ रहा है, कंसंट्रेशन घटेगा, क्योंकि कंसंट्रेशन घट रहा है यानी कि किसी फिक्स यूनिट वॉल्यूम में नंबर ऑफ आयंस घट रहे हैं। यही आयंस चार्ज को कैरी करते थे, यानी कि उनकी वजह से करंट फ्लो होता था। तो अब ये आयंस कम हो गए तो कंडक्टिविटी भी क्या हो गया, घट गया। अब अगर आप डाइल्यूशन कम करेंगे यानी कि कंसंट्रेशन बढ़ाएंगे तो उस केस में कंडक्टिविटी क्या होगी, बढ़ेगी। बिल्कुल सिंपल है। जैसे जैसे डाइल्यूशन कम होगा यानी कंसंट्रेशन बढ़ेगा, कंसंट्रेशन बढ़ने का मतलब किसी भी फिक्स यूनिट वॉल्यूम में नंबर ऑफ आयंस बढ़ते जा रहे हैं। अगर नंबर ऑफ आयंस बढ़ते जाएंगे तो उनकी कंडक्टिविटी भी बढ़ती जाएगी। नोट पॉइंट आपको ये लिखना है, for strong electrolyte variation occurs rapidly. Strong electrolyte के केस में ये वेरिएशन यानी कि जैसे जैसे डाइल्यूशन बढ़ाते हैं decrease in conductivity happens rapidly, तेजी से होता है। Whereas for weak electrolytes variation occurs gradually because of partial ionization. जबकि वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में भी आपका कंडक्टिविटी घटता ही है, लेकिन वो धीरे धीरे। और ऐसा क्यों होता है? Because of partial ionization, क्योंकि वीक इलेक्ट्रोलाइट में जो आयनाइजेशन होता है वो पार्शियल होता है, हल्का हल्का धीरे धीरे होता रहता है और कम होता है। आइए नेक्स्ट हेडिंग बनाएंगे आप, variation of molar conductivity with dilution. अब हम देखेंगे कि मोलर कंडक्टिविटी में क्या फर्क पड़ता है। आइए, तो ये मोलर कंडक्टिविटी का formula, very good, K into thousand upon molarity, एक तो ये होता है, या दूसरा अगर आपको याद होगा, yes, K upon thousand into M. ये कब यूज करते हैं हम? एस आई यूनिट में, यानी कि जब मुझे मोलर कंडक्टिविटी किसमें चाहिए, siemens metre square per mole में। और ये कब यूज करते हैं, जब मुझे मोलर कंडक्टिविटी किसमें चाहिए होता है, siemens centimetre square per mole में। खैर दोनों में ही हम इनकी रिलेशन चेक करते हैं। बताइए मोलर कंडक्टिविटी कंडक्टेंस से कैसे रिलेट होगा?
डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कि molar conductivity is directly proportional to conductivity और molar conductivity is inversely proportional to molarity या कंसंट्रेशन। अब ध्यान से देखिएगा, जब हम डाइल्यूशन बढ़ाएंगे यानी कि हम डाइल्यूट करते हैं तो बताइए उस केस में कंडक्टिविटी क्या होती है, घट जाती है। अभी पीछे हमने देखा दोनों ही केस में, चाहे स्ट्रांग हो या वीक हो, वो घटती ही घटती है। अब बताइए मेरे डाइल्यूट करने से कंडक्टिविटी घट गई, अगर कंडक्टिविटी घट गई तो बताइए मोलर कंडक्टिविटी भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। बात सही है। अब बताइए क्योंकि मेरी डाइल्यूशन करने से कंसंट्रेशन बताइए क्या हुआ, बढ़ा होगा या घट गया होगा? घट गया होगा, यानी कि मोलैरिटी घट गई। अब बताइए मोलैरिटी घटेगी तो मोलर कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यानी कि मुझे कुछ समझ में नहीं आया। अब अब ध्यान से देखिए, डाइल्यूट करने पे ये कह रहा है कि मोलर कंडक्टिविटी घटेगी, और ये सही कह रहा है क्योंकि डाइल्यूट करने पे कंडक्टिविटी घटती है। अगर कंडक्टिविटी घटेगी तो मोलर कंडक्टिविटी घटेगा क्योंकि ये डायरेक्टली रिलेटेड है। यहीं पे डाइल्यूट करने पे मोलैरिटी तो घट रही है, यानी कि कंसंट्रेशन घट रहा है, कंसंट्रेशन घट रहा है यानी कि मोलैरिटी घट रही है। अगर मोलैरिटी घट रही है तो बताइए मोलर कंडक्टिविटी क्या होगी, बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि they are inversely related. अब आप देखेंगे कि डाइल्यूट करने पे सर यहाँ पे घट भी रहा बढ़ भी रहा है, हम किसको लेके चलेंगे, क्या दोनों इक्वल होंगे? नहीं। अगर यहाँ पे डिक्रीमेंट और यहाँ का इंक्रीमेंट दोनों सेम होता तो उस केस में आपके डाइल्यूट करने से मोलर कंडक्टिविटी में कोई चीज़ नहीं आता, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो डिक्रीमेंट है, अगर ये मान लीजिए आपका थर्टी परसेंट है तो ये जो इंक्रीमेंट हो रहा है that is seventy percent, यानी कि नो डाउट डाइल्यूट करने पे मोलर कंडक्टिविटी घट रही होगी, लेकिन कितना घटा, तीस परसेंट, जबकि डाइल्यूट करने पे मोलर कंडक्टिविटी बढ़ भी रहा था कितना, सेवेंटी परसेंट। ये आपकी आर्बिट्री वैल्यू आपको रटना नहीं है, ये हम आपको एग्जांपल लेके समझा रहे हैं। तो बताइए अगर आप एक सीढ़ी के बीच में खड़े हैं, वहाँ से दो स्टेप नीचे आते हैं और पांच स्टेप ऊपर जाते हैं, ये काम आप बार बार करते हैं, पहले दो स्टेप नीचे फिर पांच स्टेप ऊपर, तो आप ओवरऑल ऊपर जा रहे होंगे या नीचे आ रहे होंगे? हाँ, ओवरऑल आप ऊपर ही जा रहे होंगे। हाँ, लेट जाएंगे लेकिन जा कहाँ रहे होंगे आप, ऊपर। कुछ ऐसा ही हो रहा है, यहाँ पर मोलर कंडक्टिविटी घट रही है, यहाँ मोलर मोलर कंडक्टिविटी बढ़ रही है, लेकिन एक्चुअली ये अमाउंट ज़्यादा होता है, यानी कि मोलैरिटी का जो डिक्रीज है वो डोमिनेट करने लगता है और ओवरऑल मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ जाती है। यानी कि अब जो हमें सीखना है यहाँ पर वो ये है कि डाइल्यूशन के बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी बढ़ेगी, डाइल्यूशन के बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। अब कैसे बढ़ेगी, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए क्या केस है उसका, वीक के लिए क्या केस है, हम आराम से भी डिस्कस करेंगे। वो इतना बढ़ जाता है कि एक टाइम के बाद आपका वीक इलेक्ट्रोलाइट स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करने लगेगा। अभी हम डिटेल से पढ़ेंगे, बस अभी आपको याद रखना है एक चीज कि डाइल्यूशन के बढ़ाने से कंडक्टिविटी घटती है, लेकिन वही अगर हम ओवरऑल बात करें तो डाइल्यूशन के बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। एक टर्म अभी और हम आगे यूज करेंगे, फिलहाल हम उसको एक्सप्लेन भी करेंगे, लेकिन तब तक आप जानते रहिए। अब हम क्या किए, डाइल्यूशन बढ़ाते जा रहे बढ़ाते जा रहे बढ़ाते जा रहे, मोलर कंडक्टिविटी बढ़ते जा रही होगी। एक टाइम के बाद मोलर कंडक्टिविटी अपनी मैक्सिमम वैल्यू को अचीव कर लेगी। हाँ, ये मोलर कंडक्टिविटी अपने मैक्सिमम वैल्यू को अचीव कर लेगी, यानी कि अब उसके बाद आप चाहें जितना डाइल्यूट करिए उससे ज़्यादा उसकी कंडक्टिविटी नहीं बढ़ सकती, वो उसकी मैक्सिमम होगी। तो जो किसी भी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन का जो maximum maximum possible molar conductivity होता है उसे हम लैम्डा इन्फिनिटी एम से रिप्रेजेंट करते हैं, या फिर कई बार आपको लैम्डा not M लिखा हुआ भी मिल सकता है। इसका नाम होता है मोलर लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी या maximum conductivity at infinite dilution. मैंने इसको इतना डाइल्यूट किया, इनफाइनाइट डाइल्यूशन इतना डाइल्यूट किया कि दो आयंस के बीच का गैप इतना बढ़ गया कि इनके बीच कोई इंटरेक्शन नहीं था। आपको याद है जब हम लोग आइडियल गैस पढ़ रहे थे तो वहाँ हमने कहा था आइडियल गैस वो गैसेस होती है जिनके दो एटम्स के बीच कोई इंटरेक्शन नहीं होता, ना ही अट्रैक्शन ना ही रिपल्सन, वो इतने दूर होते हैं। कुछ ऐसा ही आप इनको डाइल्यूट करते गए करते गए करते गए, आपने इतना डाइल्यूट कर दिया कि इस सॉल्यूशन के अंदर दो आयंस के बीच कुछ भी कोई इंटरेक्शन नहीं था, यानी कि ना अट्रैक्शन ना रिपल्सन। अब क्योंकि उनके बीच कोई इंटरेक्शन नहीं है तो अब चाहे उनको और जितना दूर करिए उससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, और कंडक्टिविटी एक टाइम पे आने के बाद फिक्स हो जाएगी। वो जो मैक्सिमम कंडक्टिविटी है उसको हम बोलते हैं लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। क्या बोलते हैं हम? लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी या maximum molar conductivity at infinite dilution. खैर अभी हम उसको लिखाएंगे भी समझाएंगे भी, क्योंकि अभी हम आगे यूज करेंगे, इसलिए हम आपको यहाँ पे बता दिए। देखिए variation of molar conductivity with dilution, तो आप दोनों में से कोई एक फॉर्मूला बना लेंगे, चाहे वो siemens centimetre square per mole वाला या siemens metre square per mole वाला, रिलेशन तो आपको वही मिलेगा। रिलेशन देख के आपको क्या मिलेगा कि डाइल्यूशन बढ़ाने से कंडक्टिविटी घटेगी और मोलर कंडक्टिविटी भी घटेगी, जबकि डाइल्यूशन बढ़ाने से मोलैरिटी घटेगी और उसकी वजह से मोलर कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। अब समस्या यह है कि एक जगह मोलर कंडक्टिविटी घट रहा है, दूसरी जगह मोलर कंडक्टिविटी बढ़ रहा है, तो हमें दोनों का नेट लेना पड़ेगा। और जब हम ओवरऑल नेट निकालते हैं तो वहाँ हमें एक्सपेरिमेंटली पता चलता है कि मोलर कंडक्टिविटी इंक्रीज कर रही होती है। देखिए ये चीज़ यहाँ पे आपको लिखा हुआ है, जैसे जैसे आप मोलर कंडक्टिविटी बढ़ाएंगे डाइल्यूशन बढ़ेगा और कंसंट्रेशन घट जाएगी, जबकि अगर मोलर कंडक्टिविटी घटाई जाए तो डाइल्यूशन घटता है और कंसंट्रेशन बढ़ता है। अगर आपको यहाँ से डाउट हो तो आप यहाँ से देख सकते हैं, डाइल्यूशन बढ़ाएंगे कंसंट्रेशन घटेगा, कंसंट्रेशन घटेगा यानी कि मोलर कंडक्टिविटी बढ़ेगी। यहाँ देखिए डाइल्यूशन कम करेंगे कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, उसके हिसाब से मोलर कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। ये देखिए आगे वो चीज़ लिखी हुई है, although conductivity decreases but molarity also decreases. हाँ, ये बात और है कि कंडक्टिविटी तो घट रही है क्योंकि जैसे जैसे आप डाइल्यूशन बढ़ाते हैं कंडक्टिविटी घट जाती है, लेकिन मोलैरिटी भी घट रही है। तो एक्सपेरिमेंटली डिक्रीज इन कंसंट्रेशन यानी कि decrement in molarity dominates over the decrement in conductance. इसको आप कंडक्टेंस नहीं, आप इसको कंडक्टिविटी कर लीजिए, this will be conductivity kappa, या फिर आपको यहाँ पे स्पेसिफिक कंडक्टेंस लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए ओवरऑल जब एक्सपेरिमेंट करके देखा गया तो पता चला कि डाइल्यूशन के बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी बढ़ जाता है, जबकि डाइल्यूशन के घटाने से मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, घट जाती है। So overall net decrement happens in concentration, that is molarity. Since molar conductivity is inversely proportional to molarity with increase in dilution, dilution बढ़ाने से मोलैरिटी घटेगा, मोलैरिटी के घटाने से मोलर कंडक्टिविटी बढ़ जाएगा। यानी कि ओवरऑल आपको बस ये याद रखना है कि जैसे जैसे आप डाइल्यूशन बढ़ाते हैं मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू भी क्या होती है, बढ़ती जाती है, जबकि डाइल्यूशन के बढ़ाने से कंडक्टिविटी के की वैल्यू घटती रहती है। यानी कि पहला वाला जो पॉइंट था उसका ये रिलेशन बनेगा, दूसरे वाले पॉइंट का रिलेशन ये बनेगा। समझ में आ गया होगा। आइए एक आपको ग्राफ बनाना है। ग्राफ का इक्वेशन तो हमने लिख दिया है, ना ही आपको ग्राफ का इक्वेशन लिखना है और ना ही इस ग्राफ के इक्वेशन को आपको रटना है। हाँ, क्योंकि आपके सिलेबस तो बहुत ज़्यादा आगे का है, तो अभी आप इसके चक्कर में बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, ठीक है। देखिए अगर आप इस पर ध्यान देंगे, सिर्फ ये आपको दिखाने के लिए है, तो देखिए अगर मैं मोलर कंडक्टिविटी को कहाँ रिप्रेजेंट करूँ, वाई एक्सिस पे, और concentration under root of concentration यानी मोलैरिटी को मैं कहाँ रिप्रेजेंट करूँ, एक्स पे। तो देखिए इसके जगह पे मैं वाई लिख सकता हूँ, ये देखिए क्या है, this is limiting molar conductivity, यानी कि maximum molar conductivity can be achieved by any electrolytic solution. वो इसका मैक्सिमम है, वो भी कब मिलता है हमें इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे, इससे ज़्यादा हो नहीं सकता, यानी कि ये तो वैल्यू फिक्स है। हर एक इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन का लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, फिक्स होती है, यानी कि ये कांस्टेंट है। हम इसको सी लिख सकते हैं, माइनस के क्या हो गया हमारा स्लोप एम, और रूट सी हम कहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्स पे, यानी कि ये मेरा ग्राफ इस इक्वेशन को सपोर्ट करता है, y equal to C minus F x, क्योंकि सी पॉजिटिव है तो ग्राफ ओरिजिन के कहीं ऊपर से स्टार्ट होगा, हमने यहाँ से स्टार्ट किया। दूसरा बात हमने देखा जो स्लोप है एम, वो क्या है, नेगेटिव। अगर ये पॉजिटिव होता तो ग्राफ ऐसा बनता, हाँ उसका नेचर ऊपर की तरफ होता, बढ़ते तरफ, क्योंकि स्लोप निगेटिव है तो वो ग्राफ का नेचर क्या होगा, वो नीचे जाता हुआ दिखेगा आपको। और ये बन गया आपका graph. This is the graph for strong electrolyte. ध्यान रहे ये जो ग्राफ है ये ग्राफ किसके लिए है, this is for strong electrolyte. जैसे आपके पास के सी एल हो गया, एन ए सी एल हो गया, सब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, उनके लिए ग्राफ ऐसा बनता है। आपको इसको बिल्कुल याद नहीं रखना, आप ये सब भूल जाएंगे, बस आप ये ग्राफ बना लेंगे क्योंकि ग्राफ जरूरी है। आइए नेक्स्ट देखिए, पहला जो लैम्डा एम इन्फिनिटी सिंबल के साथ लिखा गया है उसको हम क्या बोलते हैं, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी या molar conductivity at infinite dilution. So a strong electrolyte is hundred percent ionized in its aqueous solution, क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट वो होते हैं जो कि एक्वस में यानी कि वाटर में जाने के बाद कंप्लीटली आयनाइज हो जाते हैं। एज, अब ध्यान से देखिएगा, एज the dilution increases, जैसे जैसे डाइल्यूशन बढ़ता है volume of solution also increases, due to which distance between ions also increases. अब यहाँ पे आपको ध्यान से समझना पड़ेगा, ये नॉर्मल कंडीशन का है, इसमें मान लीजिए मेरे चार्ज कुछ इस गैप पे थे ऐसे रैंडम, जब मैंने इसको क्या कर दिया, वाटर में मिला के इसको और डाइल्यूट कर दिया, यानी कि मैंने इतना ज़्यादा कर दिया, तो अब बताइए यही सारे आयंस, इसको माइनस, इसको plus, minus, plus, minus, plus, कुछ ऐसे हो गए होंगे। अब देखिए इनके बीच का इंटरेक्शन और इनके बीच का इंटरेक्शन सेम होगा या अलग अलग? जाहिर सी बात है एक दूसरे को ये अट्रैक्ट कर रहे होंगे, तो इसके बीच का अट्रैक्शन और इसके बीच का अट्रैक्शन फोर्स सेम होगा या अलग अलग? जाहिर सी बात है यहाँ पे ये ज़्यादा होगा और यहाँ पर अट्रैक्शन फोर्स क्या होगा, कम होगा। अब ध्यान से देखिएगा, अगर यहाँ पर अट्रैक्शन फोर्स क्या है, कम है, तो बताइए ये चार्ज तेजी से मूव कर पाएंगे या स्लोली स्लोली? तेजी से, क्योंकि अगर इनके बीच का अट्रैक्शन ज़्यादा होगा तो उसको मूव करने नहीं देता, क्योंकि इनके बीच का गैप ज़्यादा है, तो ये क्या होगा, फास्ट मूव करेंगे। अगर फास्ट मूव करेंगे तो चार्जेस को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने वाला काम भी जल्दी होगा। अगर काम जल्दी होगा तो बताइए कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और मोलर कंडक्टिविटी भी क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी। यानी कि जैसे जैसे आप डाइल्यूट करते हैं क्या होता है कि वॉल्यूम बढ़ जाता है, नंबर ऑफ आयंस के बीच का गैप भी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से उनके बीच का अट्रैक्शन फोर्स कम हो जाता है, उसकी मूवेबिलिटी बढ़ जाती है। जो आयंस हैं इनके मूव करने की जो कैपेसिटी होती है वो बढ़ जाती है, क्योंकि अब ये आयंस फास्ट मूव करेंगे तो ये चार्ज को भी जल्दी जल्दी लेके आना लेके जाना वाला काम करेंगे। अब चार्ज की कैरिंग फास्ट होने लगी तो इलेक्ट्रिक करंट भी क्या होगा, फास्ट और ज़्यादा फ्लो होगा, इसलिए मोलर कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यानी कि हमने देखा कि डाइल्यूशन बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी क्या हो गई, ओवरऑल बढ़ गई। अब देखिए, अब मैंने क्या किया, अब इसी चार्ज पार्टिकल्स को मैंने उठा के इस डब्बे में डाल दिया, ठीक है, यहाँ पर plus minus plus minus plus minus plus minus plus. अब बताइए अभी भी इनके बीच कुछ ना कुछ इंटरेक्शन है, अट्रैक्शन फोर्स है। अब तीनों केस में देखिए और बताइए किस केस में दो आयंस के बीच का अट्रैक्शन फोर्स सबसे कम होगा, यहाँ यहाँ सबसे कम होगा, यानी कि ये आयंस तेज मूव करेंगे या स्लो, फास्ट मूव करेंगे, क्योंकि अगर ये फास्ट मूव कर रहे हैं तो देखिए कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, यानी कि मोलर कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा इस केस में होगा। अब मैंने क्या किया, इनको उठा के इतना बड़े कंटेनर में डाल दिया, plus minus plus minus plus minus plus minus and plus. अब ये इतने दूर चले गए हैं कि अब इनके बीच कोई भी इंटरेक्शन फोर्स नहीं है, यानी कि इनका अट्रैक्शन फोर्स कभी भी कोई पूछ ले तो हम क्या कह सकते हैं कि जीरो है। यानी कि अब इस केस में बताइए ये जो चार्जेस हैं, क्योंकि इनके बीच का अट्रैक्शन फोर्स जीरो है, तो ये अपने मैक्सिमम स्पीड से मूव कर रहे होंगे या उससे कम? हाँ, ये अब मैक्सिमम स्पीड से दौड़ रहे होंगे क्योंकि इनको रोकने वाला अब कोई नहीं है। यानी कि इस केस में जो मोलर कंडक्टिविटी मिलेगी आपको वो क्या होगी, मैक्सिमम। अब आपने क्या किया, आपके माइंड में आ गया सर हम इनको और दूर करेंगे, और आपने बनाया अब ये कंटेनर।
Plus minus plus minus plus minus plus minus plus. अब बताइए इनके बीच कोई इंटरेक्शन होगा? बिल्कुल नहीं, पीछे भी नहीं था, यानी कि अभी भी अट्रैक्शन फोर्स की वैल्यू यहाँ भी क्या होगी, जीरो। अभी भी ये क्या मूव कर रहे होंगे, क्या अपने जो मैक्सिमम स्पीड थी अब ये उससे भी तेज मूव करेंगे? नहीं, ये थोड़ी होता है। हमने कहा था कि अगर एक टीचर है तो बच्चा खेल रहा है तो थोड़ा सा हेजिटेट कर रहा होगा, टीचर हट गया तो वो अपने मैक्सिमम फोर्स के साथ वो खेल रहा है। अब ऐसा थोड़ी है कि उसको कहीं और ले जाकर रख देंगे तो अपने मैक्सिमम स्पीड से भी ज़्यादा खेलने लगेगा। सबकी एक लिमिट होती है। ये पहले ही यहाँ पर ही अपने मैक्सिमम स्पीड से ये सब अपना काम कर रहे हैं, यानी कि इनकी जो मोलर कंडक्टिविटी थी वो मैक्सिमम आ चुकी थी। अब आप इनको चाहें जितना दूर करिए वो मैक्सिमम मोलर कंडक्टिविटी से ज़्यादा बढ़ेगी नहीं, क्योंकि अब ये इससे ज़्यादा तेज़ काम ही नहीं कर सकते। अब चाहे इनको ए सी वाले रूम में ले जाके रख दीजिए या कहीं भी, ये अब इससे ज़्यादा काम नहीं कर सकते। यानी कि मैक्सिमम वर्क डन इनका जो भी था वो यहाँ पे था और यहाँ पे भी अभी वो उतने ही कर रहे होंगे। यानी कि अब हम इनको पूरे रूम में भी बिखेर दें तो भी ये जो लैम्डा एम की वैल्यू आई थी पीछे उससे ज़्यादा वो वैल्यू नहीं बड़ी हो सकती, क्योंकि ये अभी भी फ्री है मूव करने के लिए, यहाँ भी फ्री थे मूव करने के लिए। यानी कि हमें एक चीज़ पता चल गया कि जब हम किसी चीज़ को डाइल्यूट करते जाएंगे, बहुत ज़्यादा डाइल्यूट करेंगे, यानी कि हम उस डाइल्यूशन को क्या बोलते हैं, इनफाइनाइट डाइल्यूशन। जब हम बहुत ज़्यादा इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर देंगे तो उस केस के बाद जो आयंस होंगे उनकी मूवेबिलिटी मैक्सिमम हो जाएगी, और उस केस में जो मैक्सिमम मोलर कंडक्टिविटी मिलता है हम उसको हम लैम्डा इन्फिनिटी एम से रिप्रेजेंट करते हैं, और हम इसको बोलते हैं लिमिटिंग। लिमिटिंग बोले तो maximum possible limiting molar conductivity इसको बोलेंगे। और ये कब अचीव होता है, एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन। उसके बाद और भी डाइल्यूट करते जाइए कोई फर्क नहीं पड़ता, अब ये वैल्यू इससे ज़्यादा बड़ी नहीं हो सकती। वही हमने कहा था कि ये किसी भी किसी भी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन का लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या होती है, फिक्स होती है, वो उससे ज़्यादा बड़ा नहीं हो सकता। सो देखिए, as the dilution increases, volume of solution increases, due to which distance between ions increases. जैसे जैसे डाइल्यूशन बढ़ाएंगे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन बढ़ेगा, दो आयंस के बीच का गैप बढ़ेगा और उसकी वजह से अट्रैक्शन फोर्स क्या हो जाएगा, घट जाएगा। अट्रैक्शन फोर्स घटेगा तो उनकी मूवेबिलिटी यानी कि आयंस के मूव करने की जो कैपेसिटी वो भी क्या होगी, बढ़ जाएगी, और उसके बढ़ने की वजह से मोलर कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी।
सही है। नेक्स्ट देखिए, at infinite dilution, infinite dilution पे कंसंट्रेशन लगभग जीरो के आसपास हो जाती है। ध्यान रहे, this is almost equal to zero. The volume of the solution will become so large such that there is no interaction between ions of an electrolyte and both the ions move independently and both the ions move independently. Infinite dilution dilution करने के बाद इनके बीच का इंटरेक्शन एकदम जीरो हो जाता है और वो अपने मैक्सिमम स्पीड से मूव करने लगते हैं इंडिपेंडेंटली। वो एक दूसरे पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करते, ना ही उन पे अट्रैक्शन फोर्स काम कर रहा होगा और ना ही रिपल्सन फोर्स काम कर रहा होगा। And hence no further increase in molar conductivity can be observed. और उसके बाद आप उनको और दूर कर दीजिए और पानी मिला दीजिए, उसके मोलर कंडक्टिविटी में कोई चेंज देखने को नहीं मिलता, क्योंकि वो अपने मैक्सिमम मैक्सिमम कैपेसिटी को पहले ही अचीव कर चुके हैं। This volume of molar conductivity at, देखिए this sorry volume नहीं है वैल्यू है, this value of molar conductivity at infinite dilution is known as limiting molar conductivity. यानी कि किसी भी सॉल्यूशन का इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे जो कंडक्टिविटी आता है वही उसकी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी होती है, वही उसकी मैक्सिमम पॉसिबल मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू होती है। और उसको हम दूसरा नाम क्या देते हैं, molar conductivity at infinite dilution भी कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, lambda infinity m can be calculated experimentally for a strong electrolyte. Strong electrolyte के लिए हम एक्सपेरिमेंट्स करके साइंटिफिक लैब में किसी भी चीज़ की, किसी भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी को कैलकुलेट कर सकते हैं, जबकि यही चीज़ हम वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए नहीं कर सकते। क्यों? हाँ, क्योंकि वो कंप्लीटली आयनाइज नहीं होते हैं। तो क्या हमें उनके बारे में कभी मालूम नहीं चलेगा? पता चल जाएगा, लेकिन उसके लिए हमें तरीका अपना बदलना पड़ेगा। एक बात आपको याद रखना है, किसी भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी हम एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट कर सकते हैं, जबकि किसी भी वीक इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू हम एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं Ostwald's dilution law. Ostwald का एक डाइल्यूशन लॉ है, उसको हम डिस्कस करेंगे। अब हमने मान लिया, वैसे ये चीज़ हम आपको सॉल्यूशन चैप्टर में भी एक बार पहले करा चुके हैं, पर फिर भी अगर नहीं पता है तो आप देख लीजिएगा। मान लीजिए मेरे पास एक ए बी वीक इलेक्ट्रोलाइट है, कौन सी ओ सॉरी इलेक्ट्रोलाइट है, वीक नेचर की वीक इलेक्ट्रोलाइट है, मान लीजिए एसिटिक एसिड है। तो जब ये ब्रेक होगा तो ये देगा हमें ए प्लस एक्वस और बी प्लस एक्वस।
क्योंकि आयंस एक्वस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। अब स्टार्टिंग में इसकी कंसंट्रेशन मान लिया हमने कितनी थी, सी थी। स्टार्टिंग में इसकी कंसंट्रेशन कितनी थी, सी। अब बताइए डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितना होता है, हम अल्फा मान के चलते हैं, यानी कि ये अल्फा डिग्री टूट गया, यानी कितना ये कम टूट रहा है, सिर्फ अल्फा डिग्री। तो देखिए ये अल्फा ऑफ सी टूट रहा है, अल्फा ऑफ सी कैसे निकालेंगे, इनका मल्टीप्लाई करके, यानी कितना हो जाएगा, सी अल्फा। अब हमें ये बताइए ये जितना यहाँ ब्रेक होगा उतना हमें ए प्लस और बी माइनस एक्वस आयन मिलेगा। ये सी अल्फा टूटेगा, हमने यहाँ दिखाया कि डिसोसिएशन कितना ये टूटा, सी अल्फा। तो यहाँ पे फॉर्मेशन कितने आयंस बनेंगे, जितना यहाँ टूटेगा सी अल्फा, ये भी कितना बनेगा, सी अल्फा। हाँ, अगर ये दो मोल्स टूटेगा तो दो मोल्स आयंस आपको ए प्लस भी मिलेंगे और दो मोल आयंस आपको बी माइनस भी मिलता है। स्टोइकियोमेट्री यही कहती है, यानी कि अगर ये सी अल्फा टूटा तो सी अल्फा ये भी मिला, सी अल्फा ये भी मिला। ये पहले इसकी कंसंट्रेशन सी थी जिसमें से सी अल्फा ये टूट गया तो कितना बचा होगा, very good, C minus C alpha. मान लीजिए पहले दस था, दो टूट के चला गया तो कितना बचा, आठ। तो क्या लिखते हैं, टेन माइनस टू। पहले सी था उसमें सी अल्फा टूट गया तो कितना बचा, सी माइनस सी अल्फा। ये कितना है, सी अल्फा, ये भी कितना है, सी अल्फा। कर सकते हैं। तो चलिए आपको ये चीज यहां तक तो समझ में आ गई। अब आपको क्या करना है, आयनाइजेशन कांस्टेंट निकालना है। आयनाइजेशन कांस्टेंट क्या होता है, हाँ, आपकी कोई भी इलेक्ट्रोलाइट कितना परसेंट डिसोसिएट हुआ उसका जब कांस्टेंट हम निकालते हैं उसको हम के आई से रिप्रेजेंट करते हैं। और वो कैसे निकलता है, very good, concentration of the product कहाँ गया, हाँ, that is concentration of the product. आपके प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन किसका किसका मिलेगा, ए प्लस का, और कंसंट्रेशन किसका मिलेगा आपको, बी माइनस का, अपॉन आप किसका कंसंट्रेशन लिखते हैं, रिएक्टेंट का, यानी कि ए बी का कंसंट्रेशन। आप बताइए ए प्लस का कंसंट्रेशन कितना है, C alpha into B minus का भी कितना है, सी अल्फा। ए बी का कंसंट्रेशन देखिए वहां कितना आया है, सी माइनस सी अल्फा, यही बचा था। अब आप क्या करिए, इसको लिख लीजिए सी स्क्वायर अल्फा स्क्वायर। यहां से सी कॉमन कर लेंगे तो क्या बन जाएगा, वन माइनस अल्फा। देखिए सी से ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आपको आयनाइजेशन कांस्टेंट के आई की वैल्यू मिल गई C alpha square नेक्स्ट पेज लिख लेते हैं। देखिए के आई की वैल्यू मिल गई आपको C alpha square upon one minus alpha. अब आपको पता है कि वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए अल्फा की value will be very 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 less than one, one से बहुत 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 ज़्यादा छोटी होती है, वो नियर अबाउट जीरो हो जाती है। हम क्या लिख लेते हैं, it is nearly zero. तो बताइए वन माइनस अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर हम अल्फा को जीरो लिख दें तो वन माइनस जीरो यानी कि वन, तो हमारा आयनाइजेशन कांस्टेंट वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए क्या हो जाएगा, C alpha square upon one. अच्छा अपॉन वन लिखने का कोई मतलब है नहीं, यानी कि मुझे आयनाइजेशन कांस्टेंट का फॉर्मूला क्या मिला, सी इंटू अल्फा स्क्वायर। समझ में आ रहा है मेरी बात? अब क्योंकि आपको के आई का फॉर्मूला मिल गया सी अल्फा स्क्वायर, तो क्या आप यहाँ से अल्फा कैलकुलेट कर सकते हैं? हाँ, देखिए अल्फा स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, के आई अपॉन सी। यहाँ से अगर अल्फा स्क्वायर निकालेंगे तो सी को उधर लेके आएंगे, यानी के आई अपॉन सी। अगर मुझे अल्फा चाहिए तो दोनों तरफ अंडर रूट ले लेंगे और ये क्या बन जाएगा, root of K I upon C बन जाएगा। कर सकते हैं? आइए देखिए, ये छोटा सा डेरिवेशन है, इसमें कुछ घबराने वाली बात नहीं है। देखिए के आई की value C alpha square upon one minus alpha आएगा। फिर अब देखिए for a weak electrolyte one minus alpha को हम वन के बराबर लेते हैं, यानी के आई की वैल्यू सी अल्फा स्क्वायर आ जाएगी। अल्फा स्क्वायर को हम क्या लिखेंगे, के आई अपॉन सी। और अगर हम अल्फा की वैल्यू वहां से कैलकुलेट करना चाहें तो देखिए अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, under root of K I upon C. अब हम देखिए ऑन डाइल्यूशन, जब हम डाइल्यूट करते हैं तो बताइए कंसंट्रेशन की वैल्यू क्या होती है, लगातार घटती है, तो अल्फा की वैल्यू लगातार क्या होगी, बढ़ेगी। देखिए जैसे जैसे ये घटेगा ये ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ेगी, यानी कि अल्फा की वैल्यू क्या हो रही होगी, बढ़ रही होगी। अब देखिए ये कंसंट्रेशन कैसे घटेगा, डाइल्यूशन से, यानी कि जब हम डाइल्यूट करते हैं तो कंसंट्रेशन घटता है और अल्फा की वैल्यू बढ़ती जाती है। यानी कि जब हम बहुत ज़्यादा डाइल्यूट कर देंगे तो कंसंट्रेशन की वैल्यू बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी और अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। मैक्सिमम मतलब कितना हो जाएगा, वन। एक्चुअली अल्फा की वैल्यू हंड्रेड परसेंट हो सकती है और हंड्रेड परसेंट का मतलब कितना हो गया, वन। अगर किसी के अल्फा की वैल्यू वन हो गई तो बताइए वो इलेक्ट्रोलाइट कैसा हो जाता है, yes that electrolyte becomes strong electrolyte. यानी कि आप एक चीज कह सकते हैं कि अगर आप इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर दें किसकी, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट की, तो किसकी तरह काम करने लगता है, that starts behaving like a strong electrolyte.
देखिए एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन कंसंट्रेशन कितना हो जाता है, लगभग जीरो यानी कि मिनिमम। वहाँ पे अल्फा की वैल्यू मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट यानी कि वन के बराबर हो जाती है, जो कि किसके लिए है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ट्रू है। तो इसका मतलब आप कह सकते हैं कि इनफाइनाइट डाइल्यूशन के केस में आपका वीक इलेक्ट्रोलाइट कैसे काम करता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह। Which means at infinite dilution a weak electrolyte will get hundred percent ionized. हाँ, जो भी एक वीक इलेक्ट्रोलाइट वो कंप्लीटली आयनाइज हो जाएगा, यानी कि वो किसकी तरह काम करेगा, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह, and start behaving like a strong electrolyte. On dilution degree of dissociation increases, due to which number of ions in the solution increases. देखिए जैसे जैसे हम अल्फा की वैल्यू बढ़ेगी, क्योंकि जब आप इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर देंगे तो उस केस में अल्फा की वैल्यू कितनी हो जाती है, वन, यानी कि हंड्रेड परसेंट आयनाइज होगा। अब ये हंड्रेड परसेंट आयनाइज होगा तो वॉल्यूम में नंबर ऑफ आयंस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे, नंबर ऑफ आयंस इंक्रीजेस। अच्छा, नंबर ऑफ आयंस बढ़ेंगे तो कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। दूसरी चीज, क्योंकि इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर रहे हैं तो बताइए वॉल्यूम बढ़ रहा होगा घट रहा होगा, बढ़ेगा ना, पहले थोड़ा सा रहा होगा फिर और पानी मिलाएंगे और पानी मिलाएंगे और पानी मिलाएंगे, यानी कि वॉल्यूम क्या हो रहा होगा, बढ़ता जा रहा है। तो देखिए क्योंकि वॉल्यूम भी बढ़ रहा है तो उस केस में ये जो आयंस आएंगे प्लस माइनस प्लस माइनस, इनके बीच का गैप बढ़ रहा होगा, गैप बढ़ेगा तो इनके बीच का इंट्रैक्शन कम से कम हो जाएगा, इंट्रैक्शन कम होगा, मूवेबिलिटी ज़्यादा होगी, मूवेबिलिटी ज़्यादा होगी, चार्ज ज़्यादा जल्दी कैरी होगा और कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी दोनों ही क्या हो जाएंगी, बढ़ जाती हैं। तो देखिए on dilution degree of dissociation increases due to which number of ions in the solution increases, but as volume increases the movability of ions also increases, resulting increment in molar conductivity. और इस तरह से मोलर कंडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ जाती है। अब देखिए यहाँ पर बहुत एक काम की चीज़ है, जब आपने इनफाइनाइट डाइल्यूशन किया किसके लिए, वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए, तो वो कुछ ऐसे पाए गए।
राइट। क्या इस केस में इनके बीच कोई इंटरेक्शन होगा? नहीं होगा। कम होगा या ज़्यादा होगा? हाँ, इंटरेक्शन होगा लेकिन काफ़ी कम होगा, इंटरेक्शन वेरी वेरी लेस, क्योंकि इंटरेक्शन यानी कि अट्रैक्शन लेस है तो मूवेबिलिटी ज़्यादा होगी, ज़्यादा होगी तो इसकी मोलर कंडक्टिविटी भी क्या होगी, ज़्यादा। अभी हमें ये बताइए, इस केस में जहाँ पे इनके बीच का अट्रैक्शन फोर्स कम है, है लेकिन एक ये केस है, दूसरा केस जो हम लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी देखते हैं तो वो क्या था, that was possible only in case there was no interaction between two ions. दो आयंस के बीच में बिल्कुल कोई इंटरेक्शन नहीं था, तो वो वैल्यू मैक्सिमम होगी या ये वैल्यू भी मैक्सिमम हो सकती है? नहीं, वो वैल्यू मैक्सिमम थी, ये वैल्यू मैक्सिमम नहीं है। यानी कि आप देखिए, जब आप इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर भी दिए तो भी आपको क्या मिला, आपको मैक्सिमम मोलर कंडक्टिविटी तो मिल गई, लेकिन लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी आपको वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए नहीं मिला, क्योंकि अभी आप इनको और दूर जब करेंगे, जब आप इनको और दूर करेंगे तब इनके बीच का इंटरेक्शन फोर्स जीरो होगा, होगा ना, और और दूर आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपने ये क्या उनसा केस लिया है, इनफाइनाइट डाइल्यूशन, यानी कि आपने खुद ही इतना ज़्यादा इसको डाइल्यूट कर दिया कि अब इससे ज़्यादा डाइल्यूट आप कर ही नहीं सकते, क्योंकि अब इससे ज़्यादा आप डाइल्यूट नहीं कर सकते तो इनके बीच का गैप इससे ज़्यादा बढ़ नहीं सकता, यानी कि इस केस में अट्रैक्शन फोर्स जीरो हुआ ही नहीं। हाँ, वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में इनफाइनाइट डाइल्यूशन के बावजूद भी दो आयंस के बीच का अट्रैक्शन फोर्स जीरो नहीं होता है, जबकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में वो जीरो हो जाता है। इसलिए वो जो मोलर कंडक्टिविटी अचीव करते हैं that is limiting molar conductivity, और वीक इलेक्ट्रोलाइट में हम ऐसे एक्सपेरिमेंटली ये काम नहीं कर सकते, क्योंकि हमने इनफाइनाइट डाइल्यूशन करके भी देख लिया, हमारा इंटरेक्शन फोर्स यानी कि अट्रैक्शन फोर्स जीरो नहीं हुआ। ग्राफ मोलर कंडक्टिविटी और रूट सी यानी कि कंसंट्रेशन की ग्राफ। अब अगर आपको पुराना ग्राफ याद होगा तो वो ग्राफ कैसा था, यहाँ ऊपर से स्टार्ट होता था, नीचे की तरफ आ रहा था। ये जो वैल्यू थी that is limiting molar conductivity था, मैक्सिमम वैल्यू उसको अचीव हो गई थी। क्या आप वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी अचीव कर सकते हैं? नहीं ना। इसीलिए ये ग्राफ देखिए, यहाँ आने के बाद ये ऊपर चला गया और इसको टच नहीं किया, और ऊपर जाने के बाद भी ये ग्राफ कभी इसे टच नहीं करेगा, क्योंकि जिस पॉइंट पे टच कर देगा वो उसकी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी होगी और वो कभी भी पॉसिबल नहीं होता है। यानी कि वीक इलेक्ट्रोलाइट का ग्राफ कभी भी वाई एक्सिस को टच नहीं करेगा और उस ग्राफ का नेचर ये होता है। अभी अगर आप अपने बुक में देखेंगे तो शायद आपको एक ग्राफ दिया होगा के सी एल और एसिटिक एसिड का बनाने के लिए, राइट। तो देखिए के सी एल क्या स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, उसका ग्राफ कैसा बनेगा, ये बन गया। अब दूसरी ग्राफ किसको बनानी है आपको, एसिटिक एसिड का। तो बताइए एसिटिक एसिड का ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा बन जाएगा, बस हो गया। ये ग्राफ आपको बुक में दिया होगा, तो खैर आपको उसकी ज़रूरत नहीं है। आपसे अगर कभी दोनों का कंबाइन पूछ ले तो दोनों का नेचर पता है, आप दोनों ग्राफ एक साथ जोड़ देंगे, आपका काम हो जाएगा। आइए नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं Kohlrausch law of independent migration of ions. हाँ, Kohlrausch was a great scientist, उन्होंने भी एक कॉन्सेप्ट दिया है, हम उस कॉन्सेप्ट को सीखेंगे, राइट। चलिए देखते हैं उन्होंने क्या कहा। पहले थ्योरी पार्ट उनका कवर करते हैं। अकॉर्डिंग टू this law, अगर हम कोलरॉसेस लॉ की बात करें तो उनके लॉ के हिसाब से at infinite dilution when the dissociation of electrolyte is complete, क्योंकि इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट तो पूरा आयनाइज वैसे ही हो जाता था, चाहे वो इनफाइनाइट डाइल्यूशन हो या ना हो, लेकिन इनफाइनाइट डाइल्यूशन के केस पे वीक इलेक्ट्रोलाइट भी पूरी तरह से आयनाइज हो जाता है, हो जाता है ना, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करता है। तो जो टोटल कंट्रीब्यूशन होगा कंडक्टिविटी में, जो टोटल कंट्रीब्यूशन होगा वो किसी एक का आयंस या दो आयंस का नहीं होता है, that is the sum of all ions. उन्होंने यही चीज कहा था। उन्होंने कहा कि इनफाइनाइट डाइल्यूशन के केस में जो भी इलेक्ट्रोलाइट होता है वो कंप्लीटली आयनाइज हो जाता है, A plus B minus A plus B minus ढेर सारा। तो उन्होंने कहा कि इस केस में जो मोलर कंडक्टिविटी होगी, पूरे सॉल्यूशन की जो मोलर कंडक्टिविटी होगी वो इसके मोलर कंडक्टिविटी, इसके मोलर कंडक्टिविटी और ऐसे जितने भी आयंस होंगे सबके मोलर कंडक्टिविटी के सम के इक्वल होगी। हाँ, सिंपल सी बात है, वो तो मैथ्स वाले केस आ गई। देखिए अब मान लीजिए इसमें दो बॉल्स है, थ्री बैट्स है, ऐसे चार पांच सामान है और पूछा जाता है कुल कितने सामान है, आप सबको ऐड कर देंगे। कुछ उन्होंने यही कहा, कोलरॉसिस ने कहा कि एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, यानी कि उस केस पे आपका चाहे वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हो या वीक इलेक्ट्रोलाइट हो, पूरी तरह डिसोसिएट हो गया होगा। तो उस केस में जो मोलर कंडक्टिविटी ऑफ सॉल्यूशन है, मान लीजिए molar conductivity of A B अगर आप निकाल रहे हैं, हाँ लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी अगर आप ए बी का निकाल रहे हैं तो आप लिखेंगे limiting molar conductivity of A plus plus limiting molar conductivity of B minus. अगर चार आयंस होते हैं तब चारों आयंस को ऐड कर देंगे, यानी कि जितने भी आयंस हैं सबकी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी का सम इस पूरे सॉल्यूशन के लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी के सम के इक्वल होता है। समझ में आ गया होगा। आइए देखिए, Hmm When the dissociation of electrolyte is complete, each ion moves independently. उसके बाद जो हर एक आयन है वो एक दूसरे से बिना इंटरेक्शन के मूव करते रहते हैं and make a definite contribution, और अपना एक पर्टिकुलर कंट्रीब्यूशन करते हैं किसमें, towards the conductivity of the solution, उस सॉल्यूशन के कंडक्टिविटी में। या इन अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं the conductivity at infinite dilution, that is limiting molar conductivity, is equal to the sum of contributions made by each ion. जितने भी आयन्स हैं सबके कंट्रीब्यूशन के सम के इक्वल होता है। फॉर एग्जांपल अगर आप ए बी एक्वस की बात करें तो ये ए प्लस और बी माइनस दिया होगा, तो उन्होंने कहा कि limiting molar conductivity of A B will be equal to limiting molar conductivity of A plus plus limiting molar conductivity of B minus. This is valid for all electrolytes, चाहे वो स्ट्रांग हो या फिर वीक हो। ये क्यों सबके लिए वैलिड हो गया? क्योंकि उन्होंने क्या कहा था, this law is totally based on at infinite dilution case. और हमें पता है कि एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन जितने भी वीक इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं वो भी पूरी तरह स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह बिहेव करते हैं। आइए नेक्स्ट देखिए, ये जो लैम्डा एम इन्फिनिटी लिखा गया that is limiting molar conductivity या molar conductivity at infinite dilution कहते हैं। ये जो limiting sorry lambda infinity A plus या लैम्डा इन्फिनिटी बी माइनस दिया है, इसको हम मोलर आयनिक कंडक्टेंस कहते हैं। क्या कहते हैं हम? Molar ionic conductance. अगर ए प्लस के टर्म्स में है तो कैटायन, अगर बी माइनस के टर्म्स में रहेगा तो एनायन। इन्फिनिटी ए प्लस है तो आप इसको बोलेंगे limiting molar conductivity of A plus या फिर molar conduct ionic conductance of cation. इसी तरह आप इसको क्या बोलेंगे, molar ionic conductance of anion at infinite dilution, क्योंकि इन्फिनिटी लगा हुआ है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, आपको थोड़ा सा डिफरेंस समझना है, ये बहुत काम का है। देखिए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी और लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी में क्या अंतर है। देखिए ऐसे तो अगर आप N A C L के लिए देखिए, K C L के लिए देखिए तो आपको बिल्कुल सेम दिखेगा। क्यों? ध्यान से देखिएगा, क्योंकि limiting molar conductivity of N A C L क्या होगा, limiting molar conductivity of N A plus plus limiting molar conductivity of C L minus. वहीं पर अगर आप Equivalent limiting equivalent conductivity of N A C L निकालने जाएं तो आपको क्या लिखना होगा, limiting equivalent conductivity of Na plus plus liqui limiting equivalent conductivity of Cl minus. कोई अंतर नहीं था। हाँ, N A C L, K C L, L I C L, इस सब में कोई अंतर नहीं होगा। आंसर कहाँ, सॉरी अंतर कहाँ आएगा, जब हम B A C L two की बात कर लेंगे, M G C L two की बात कर लेंगे, A L C L three की बात कर लेंगे। अभी हम B A C L two की बात करते हैं। तो देखिए जब आप B A C L two की बात करेंगे तो पहला limiting molar conductivity of B A C L two will be equal to limiting molar conductivity of B A plus plus, अब देखिए जब आपका B A C L two break होता है आपको क्या मिलेगा, B A plus ion plus two C L minus मिलेगा ना। हाँ, क्योंकि ये मोलर है, ये मोल्स पर डिपेंड करता है, तो इसका एक मोल तो इसका दो मोल्स मिलेंगे, यानी कि आप यहाँ पे लिखेंगे टू टाइम्स ऑफ, हाँ यहाँ पे लिखेंगे two times of limiting molar conductivity of C L minus, ऐसे कैलकुलेट करेंगे। अभी देखिए मान लीजिए बेरियम प्लस का आपको दिया होता टेन, राइट, और सी एल माइनस का दिया होता आपको फाइव, तो आप क्या करते हैं, यहाँ रखेंगे टेन, यहाँ रखेंगे टू इंटू फाइव, ये भी टेन हो जाएगा, टेन टेन ट्वेंटी। जबकि अगर आपको यहीं पे limiting equivalent conductivity of B A C L two निकालना है तो बताइए आप क्या लिखेंगे, हाँ हाँ very good, limiting equivalent conductivity of B A plus, very good, plus two times of limiting equivalent conductivity of C L minus, right. हाँ, अगर आपने ये लिख लिया तो समझिए आपका गेम हो जाएगा, क्योंकि अभी तो हमने कहा था कि दोनों का डिफरेंस हमें समझना है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, मोलर कंडक्टिविटी मोल्स पे डिपेंड करता है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी नंबर पर डिपेंड नहीं करता। यानी कि जब आप इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की बात करेंगे तो आपको ये टू का कोई मतलब नहीं है, आपको बिल्कुल नहीं लिखना है। डिफरेंस अब आपको समझ में आया होगा हम क्या कहना चाह रहे थे। आइए एक दो और एग्जाम्पल देखते हैं। हमें limiting molar conductivity of A L C L three लिखना है, बताइए फटाफट। Very good, limiting molar conductivity of A L plus A L three plus plus limiting molar conductivity three times of C L minus. बताइए limiting equivalent conductivity of A L C L three, This will be limiting equivalent conductivity of A L three plus plus limiting equivalent conductivity of, यहाँ थ्री लगेगा कि नहीं लगेगा? नहीं लगेगा। इक्विवेलेंस जब हम डिसाइड करते हैं तो वहाँ पे हम कोफिशिएंट को बिल्कुल इग्नोर करेंगे, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ सी एल माइनस। एक्चुअली थोड़ा सा हम आपको और आइडिया देते हैं। जब हम अमोनिया बनाते हैं तो हम क्या लिखते हैं, N two plus three H two gives us two N H three. तो हमारी स्टोइकियोमेट्री क्या कहती है, reacts with three moles H two and gives us two moles ammonia, right. यानी कि यहाँ पे हम मोल्स डिपेंडेंट देखेंगे, ये मोल्स डिपेंड करता है वैल्यू पे। लेकिन अगर आप इसको इक्विवेलेंट में लिखना चाहें तो आप लिखेंगे one gram equivalent of nitrogen या N two reacts with one gram equivalent of H two. हाँ, आप इसको one gram equivalent of H two ही बोलेंगे। जब हम किस पे बात करते हैं, इक्विवेलेंस पे बात करते हैं, हम इसको बोलेंगे one equivalent N two reacts with one equivalent H two and gives us one equivalent of ammonia. यानी कि जब हम इक्विवेलेंस की बात करते हैं तो ये जो कोफिशिएंट्स हैं हम इनको इग्नोर करते हैं। इसीलिए इसीलिए हम यहाँ पर जब हम equivalent limiting equivalent conductivity decide करेंगे तो ये जो थ्री है उसको इग्नोर करेंगे। ऐसे ही एक और आप ट्राई कर लीजिए, देख लीजिए पी सी एल फाइव के लिए बताइए इसके लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी हम क्या लिखेंगे, limiting molar conductivity of P C L five will be limiting molar conductivity of P five plus plus five times of limiting molar conductivity of C L minus. जबकि अगर मैं लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी लिखना चाहूँ तो बताइए मुझे क्या लिखना होगा, limiting equivalent conductivity of P five plus plus limiting equivalent conductivity of C L minus. हम फाइव इसमें नहीं मेंशन करेंगे। क्लियर है, समझ में आ गया होगा। चलिए दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, आप लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी और लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी को रिलेट कर सकते हैं। फॉर्मूला आपको पता, देखिए ये आपको उम्मीद है पूरे क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ये आपका चैलेंज क्वेश्चन है, आप इसको ट्राई करेंगे अच्छे से और हमें उम्मीद है आप कर भी लेंगे, इसमें कुछ टफ नहीं है। लेकिन इसमें आपको एक कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ सकता है, वो क्या है देखिए, limiting equivalent conductivity is limiting molar conductivity upon N factor.
हाँ, आपको इस कॉन्सेप्ट का यूज करना पड़ सकता है, तो आप कर लेंगे, राइट। तो ठीक है, आज इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में इसके चारों ऑप्शंस दिए गए, इसी चारों में से कोई एक सही ऑप्शन होगा, आप ट्राई करिएगा। नेक्स्ट क्लास पहले हम इसको डिस्कस करेंगे, फिर हम इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। Till that, thank you so much.